सब्सक्राइब कीजिए Simple and Easy Classes को और स्टडी से जुड़ी अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबाइए।
Hello viewers, welcome to Simple and Easy Classes. आज की वीडियो रोहिलखंड यूनिवर्सिटी के सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही खास होने वाली है। अगर आप B A, B S C, B com या M A, M S C, M com के स्टूडेंट्स हैं तो आपको आपके एग्ज़ाम का बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार होगा कि आपके एग्ज़ाम कब कराए जाएं। आपको बता दें कि फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर को प्रमोट करने के निर्देश जारी किए जा चुके हैं, लेकिन बीए के लिए अभी तक ये निर्णय नहीं लिया गया है कि बीए सेकेंड ईयर के एग्ज़ाम किए जाएंगे या फिर नहीं कराए जाएंगे। इसके अलावा फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स के एग्ज़ाम कराए जाने वाले हैं, तो आपकी जो एग्ज़ाम स्कीम है वो जल्द ही जारी कर दी जाएगी और वो किस डेट को जारी की जाएगी इस बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। साथ ही साथ आपका एग्ज़ाम कितने घंटे का होगा, मल्टीपल चॉइस होगा कि उसमें आपके लॉन्ग क्वेश्चन भी आने वाले हैं, इसके बारे में भी हम बात करेंगे। इसके अलावा जो स्टूडेंट्स परीक्षा फॉर्म भरना चाहते हैं उनके लिए भी एक अच्छी यहाँ पे न्यूज़ है कि आप कब से कब तक अपने फॉर्म को बरेली कॉलेज में जमा कर सकते हैं और किस डेट से किस डेट तक आप अपने फॉर्म को यहाँ पर जमा कर सकते हैं, तो इस बारे में भी हम इस वीडियो में बात करेंगे, इसलिए वीडियो पर लास्ट तक बने रहें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि विवि जल्द ही करेगा आपका परीक्षा कार्यक्रम जारी। शासन के दिशा निर्देशों के अनुरूप ही आपकी परीक्षाएं करवाई जाएंगी और आपका जो पेपर होने वाला है वो यहाँ पर डेढ़ घंटे का होने वाला है। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, शासन ने स्नातक व स्नातकोत्तर की परीक्षाओं को लेकर दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। परीक्षा का स्वरूप भी निर्धारित किया गया है, लेकिन इसका निर्णय विश्वविद्यालय को लेना है। शासन ने तो अपनी तरफ से बता दिया है कि क्या आपको किस तरह से एग्ज़ाम करवाने हैं, लेकिन विश्वविद्यालय इसको अपने अकॉर्डिंग करेगा क्योंकि विश्वविद्यालय को ही इसकी तैयारियां करनी है। प्रश्न पत्र में सिर्फ बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे या फिर लॉन्ग क्वेश्चन भी आएंगे। इस संबंध में जल्द ही परीक्षा समिति की बैठक पर निर्णय लिया जाएगा। परीक्षा समिति की बैठक के बाद परीक्षा का स्वरूप और परीक्षा कार्यक्रम 18 जून तक भेज दिया जाएगा। तो आपको बता दें कि आपका जो परीक्षा कार्यक्रम है लगभग लगभग 18 जून तक आ जाएगा। तो जैसे ही आपका परीक्षा कार्यक्रम आता है, आपकी एग्जाम स्कीम आती है, तुरंत आपको हमारे वीडियो के माध्यम से अपडेट दे दी जाएगी। इसीलिए आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। अब आप यहाँ देख सकते हैं कि आपका डेढ़ घंटे से अधिक का पेपर नहीं होगा। इतने कम समय में बहुविकल्पीय प्रश्न को हल करना ही छात्रों के लिए आसान होगा। लेकिन आपको बता दिया जाए कि यहाँ पर आपको बहुत ही अच्छे से तैयारी करनी है। जैसे कि यहाँ पर प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारियाँ होती है उसी टाइप से आपको तैयारियाँ यहाँ पे करनी होंगी। और यहाँ आपका जो एग्ज़ाम होगा वो ओएमआर शीट पर होने वाला है। इससे बहुत सारे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम्स हो सकती हैं क्योंकि सभी ज़्यादातर स्टूडेंट गैस पेपर से परीक्षा देते हैं और इस बार बहुविकल्पीय आने वाले हैं, तो उससे आपको थोड़ा सा पेपर करने में प्रॉब्लम भी आ सकती है। इसके अलावा जो बरेली कॉलेज में स्टूडेंट्स अपने परीक्षा फॉर्म को जमा करना चाहते हैं तो वो 14 जून से लेकर 17 जून के बीच सुबह 10 बजे से लेकर दोपहर के 2 बजे तक अपने फॉर्म को जमा कर सकते हैं। 10 जून से आपके फॉर्म आ जाएंगे, आ चुके हैं और आपको 500 विलंब शुल्क के साथ अपने फॉर्म को फिल करना है। ये फॉर्म जो है वो प्राइवेट और रेगुलर दोनों के ही स्टूडेंट्स के लिए है। तो जैसे ही आपके एग्ज़ाम से जुड़ी कोई भी अपडेट आती है आपको तुरंत हमारे वीडियो के माध्यम से इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। इसीलिए अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस नहीं किया है तो उसको ज़रूर कर लें। साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching this video.